तेव मैं गुर्दीब को और आप सब का स्वागत करती हूं कुकेजी पर आज हम लोग शिमला मिर्च भरी हुई बनाने जा रहे हैं जिसमें ये समान लगेगा मैंने मटर लिये हैं तेल है ये अद्रक लसन और टमाटर की मैंने पेश्ट बना ली है ये हींग है ये सरधनिया पत्ता मैंने काट लिया है दो प्याज काते हैं और 3-4 बड़े अलू मैंने में बॉयल कर लेए है और शिमला मिर्च मैंने दोगे रखी है और यह हल्दी है काला जीरा कलॉनची जिसे बोलते हैं यह जीरा है जीरा यह लाल पिर्ची पॉडर न्यो पॉडर तुड़का लगाने के लिए जो मसाला अम लोग का शिमला मिर्च में भरा जाएगा अब हमारा तेल गरम हो चुका है इसमें मैं कड़ी पत्ते लिए हैं जी अजिटा जाला जाएगा जया रागं कि जाई एब सीरा ब माजरा हैं चलतो जो क्ला जाएगा जया कि अच्का है वाला हमारा थ्जूटाग कि यंधितर से जाया प्याज में अप्की तरहें लाल कर लेने हैं यह हमारा प्याज लाल हो चुका है और मैं मत्र डाल रही हूं मत्र कच्छे हैं क्याज के साथ में पक जाने चलिए आधे नमक चालूंगी नमक आप ठ्वादम शार डाली जीए लाल मेरज अगे आप ठ्वादम शार डाली खल्दी तोड़त प्याज और मटर अच्छा से भून चुके हैं तेल छोड़ दिया है अब हमें इसमें टोमाटर अद्रत हरी में से पेस्ट डाल रहे हैं अब यह हमारा मसाला अच्छा से भूच चुका है तो यह पड़ाई में तेल ठोड़ दिया है अब हम इसमें आलू डाल रहे हैं आज कम कर देंगे अब यह हमारा मसाला त्यार हो गया है मैं इसमें धनिया पाउडर मसाला डाल रहे हूं कटा हुआ धनिया भी डाल देंगे अब हम इसको शिमला मिर्च में भरेंगे शिमला मिर्च को भरने के लिए हमने यह हिस्सा इसका कटर से ऐसे गोल गोल गुमा के अलग कर देना है जैसे मैंने यह कर दिया है यह बीच वाला हिस्सा को हमने बीच में रहने देना है खाने में पकने का बाद में जैदा अच्छा स्वाद देता है यह मैंने सब ऐसी काट काट के रख ली है मैं इसमें थोड़ा थोड़ा नमक लगा रही हूँ तां जो पकने का बाद में हमारा शिमला मेर्च का बाहर का हिस्सा हम लोग को फिका स्वाद ना दे अलका अलका नमक लगा रही हूँ मैं सभी शिमला मेर्च को नामत लगा दिया है अब मैं इसमें यह जो मसाला है भर दूँगे इसको टाइट करके भरना है इस तरीके से मैंने सभी शिमला मेर्च में ऐसी भरना है मैंने मसाला भर लिया है अब मैंने इसको धक देना है फाल्तु मसाला जो बाहर आ गया इसको भटा दिना है मैंने सब ऐसी बना ली है अब हम शिमला मेच को बनाएंगे इसमें मैं तेल जैदा यूज नहीं कर रही है कम तेल में ही बनाऊंगी अब हमारा तेल गर्म हो चुका है मैं इसमें हींग तड़काऊंगी हींग हमारी गर्म हो चुकी है अब हम आइस्ता इस्ता है करेंगे तो यह बनाएंगे इसमें को बीटिवित में इसको घ्लाते रहेंगे इसको पुराच बशल दर्भाच ज़्केंगे आवराम लोगी को छोड़ा हला देंगे दीमी आंच में पगाएंगे अब हम एक बार और इसके विला देंगे आप ऐसे चप्ते बर्तर में बनाओगे तो ऐसे विलाने में सुधी दा रखती है जब तक हमारी शिमला मेच पक रही है मैं साथ में शिमला मेच के साथ में आज तदूरी रोटी बना रही हूं यह थोड़ा गुल करम करके इसमें मैंने आटा गूसने में डालूंगी और यह सजाने के लिए बना लगाऊंगी और यह पानी है जो इससे आटा बनाऊंगी गुंगना पानी है यह यह मैं आटा डाल रहे हूंग यह मैता है अब मैं इसमें गुल डालूंगी हमें दूंगने पाई थी फूर दूंगने अब हमें अपनी केला में देख लेते हैं जरब तो रखिए हमारी अच्छी से पक रही है द्रीमी आच में ही पकाना है तो चुपकी भर नमक डाल दिया अब इसमें हमारा अच्छा से मिक्स हो चुका है अभी मैं इसको गूठने जा रही हूं पानी गर्म है हमारा इससे दो तिन रोतियां आराम से बन जाएंगी यह हमारा आठा गूठ चुका है इसको थोड़ा नरम रखना है जैदा टाइट नहीं रखना इसको गूठने का बार ने इसको दस मिन्ट तक आप ऐसे रख लेजिए मैं इसको दस मिन्ट के लिए ठक के रख दूंगी अब इसे हम एक वार और हिला के देख लेते हैं हमारी शिंबला मिर्चे पक रही है लेकिन दीमी आच में ही अच्छी बनेंगी आठे को रखे हुए दास्मेंट हो गया अब हम इसको खौल देख लेते हैं लेकिये आठा हमारा ठीक बना तबा हमारा गरम हो चुका है तबे को हमने पूरा गरम करना है और यह तबा लोहे कई होना चाहिए तवा नहीं हूना चाहिए अब हम अपनी तजुरी रोती बनानी शुरु करते हैं यह आम रोटी से मोटी होती है, तो ऐसे गोल बना के बेल लेते हैं, मैं हमारे रोटी बेल चती है, थोड़ी मैंने मोटी बनाई है, आम रोटी से, और मैं इसमें लगाऊंगी धनिया, त्याज और हरी मेरज, उत मातर, तो हम एच्छी बेल देंगे, तो हमारी रोटी तेजार हो, अब हम तावे में डालेंगे इसको, इस हमारे उल्टी साइज में हमने इसको पानी लगा देना है, ऐसे, पानी लगा देना है, पानी लग चुका है, तो हम इसको दीमी आँच में ऐसे उल्टा कर देंगे, बीच बीच में इसको देखते रहेंगे, इंदर, एक हमारे रोटी बत कर देंगे, गुमा, गुमा, गुमा के, यह हमारे रोटी सिख चुकी है, देखिए, कितनी अच्छी बनी है, अपने आप उठ चाएगी, थोड़ा सेख लगने से, यह हमारे रोटी में, सेख लगया थोड़ी करारी हो जाए, यह हमारे शिम्ला में इस्टी अभी तैयार हो देए, यह हमारे शिम्ला में इस्टी हो चुकी है, तेल सारा इसने शोड़ दिया है, यह हमारे रोटी अच्छा से पत चुकी है, अब मैं इसमें देशी गही लगाऊंगी, आप इसमें मक्ती भी लगा सकते हैं, शिम्ला में चार तदूरी रोटी हमारी पत चुकी है, ठंड के मौसम में बनाईए, और खाईए मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइक कीजिए, ठेंक यू,